गोविंगर थाना छे तंतरगत चुया गाटी में पल्टी बस यात्री हुए गायल गायलों की संख्या लगबक 50 बताई जा रही है मौके पर पहुची गोविंगर थाना सहित रामपुन नैकिन की पुलिस नमस्कार मैं कुल्दीप साहूग और आप देख रहे हैं दाखबरदान न्यूज गायलों को अस्पताल पहुचाने के लिए मेडिकल कॉलेज रीवा से मगाई गई कई अम्बूलेस दुरगटना में घायल हुए लगबग 30 यात्रियों को रामपुन नैकिन के समधाइक स्वास्त केंद ले जाया गया जहां सामान चोट होने के कारण चिकित्सक दल दोरा उनका प्रात्मिक उपचार करूने छुट्टी दे दी गई है वहीं सड़क हाथसे में घायल लगबग एक दरजन यात्रियों को गंबीर चोटाने के करल संजे गांदी अस्पताल रेपर कर दिया गया है जहां भी से सग्यों के दोरा घायल यात्रियों का उपचार किया जा रहा है बस बस सवार यात्रियों के मुतावित स्याम बस सर्विस बलखडा की बस क्रमां केंपी 17 पी जीरो तीन चोपतर रिवस से सिधी की ओर जा रही थी बस जैसे ही छुया घाटी में पहुची तो तेज अपतार होने के कारण अन्यंत्रित होकर लगभग 30 फिट गहरी खाई में जा गिरी रिवस से हमारे रिपोर्टर बिजय किवारी की रिपोर्ट बने रह दाखवरदार नीज के साथ धन नुवाद राम्पुर नैकिन में आया है यहां भी मतलब लिवा भीजने की तैरी हिए कुछ लिफट जा चुके हैं और बाकी जो है तो भी इनका चीटमेंट चली रहा है रामपुर नैकिन प्रसासनिक ब्युस्था क्या क्या को ना गया है प्रसास्थ भी दियम सराय हुए है और अच समाथ पूरा इस्टाप थाना आ चुका है और डीम सर्विया है और इस्टाप जो भी विवाग का हई है करियर क्या गड़त होई चमर होई यह कहा जाए तो यहां पर हुई चुछ यह गाटी में होई तीसे नंबर गाटी में ही हुई है जो तीसे नंबर वोड़ा उसमें हुगा है यह बस का पता नहीं चला भी बस नीचे पर यह हम लोग को क्या है हम लोग पेशन्ट को लेकर आ रहे हैं लगबगन दस-पंदा घायल हुए हैं और बांकी कभी और रेफर किया जा रहा है प्रेट किसी को नहीं हुई है जी ने राम पो सब नहीं है फिर वहां से रिफर लेकर हम लोग इदर आ रहा है तो बस ने आज सबना से आरी सिग्णल भी जा रही थी लाश नीचे उतरता ही समय हुए तीसरी घाटी मोर में हो तीन घाटी है बची तीन घाटी है बची तीन अब यह और यह अब यह आरे यह आरे यह बोगेन पर देल प्रुट्स वाट्स बरेए पालिट